दोस्तों, डेमोक्रेसी की नींव कही जाने वाली voting या तो आज पेपर पर हो रही है या ईवीएम मशीन के द्वारा। इंडिया में लगने वाले एक मिलियन पोलिंग बूथ पर 2014 में गवर्नमेंट ने इलेक्शन के टाइम पे 3870 करोड़ रुपए खर्चा किया। voting को इंटरनेट के जरिए करा के पैसे बचाए क्यों नहीं गए? जहां पे हम ऑनलाइन बैंकिंग सर्विसेज को यूज करने लग रहे हैं, जापान अपनी ट्रेन को चांद पे पहुंचाने की सोच रहा है, एलॉन मस्क मार्स पे जाने की सोच रहा है। ऐसे में एक online voting system बनाना कितना मुश्किल हो सकता है? तो चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि online voting voting का एक आसान तरीका हो सकता था, लेकिन कौन से ऐसे रीजन हैं जिससे कोई देश चाहकर भी online voting शुरू नहीं कर सकता।
Elections in most major democracies use paper ballots, which require an army of people to count the votes. This laborious and time-consuming process often results in a delay in declaring a winner. If we can use the internet for important services such as healthcare and banking, why don't we vote online?
दोस्तों, पूरी दुनिया में अगर voting system की बात की जाए तो बैलेट पेपर या फिर ईवीएम मशीन, that's it, ये दो ही तरीके हैं। इंडिया को इंडिपेंडेंस मिलने के तीन साल बाद यानी उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार भारत में voting होती है और उस समय भारत में टोटल 44.5% लोगों ने वोट किया था। लेकिन धीरे-धीरे इसके ड्रॉबैक्स भी दिखने लगते हैं, जैसे बैलेट पेपर पर voting देने से रिजल्ट आने तक का जो सारा काम है वो मैनुअली होता है और आपको पता है मैनुअली जो काम होते हैं उसमें एरर के चांसेस ज्यादा होते हैं, मिस काउंटिंग हो सकती है। बैलेट पेपर एकमात्र voting रिकॉर्ड होने की वजह से यहां पे ना करप्शन के ज्यादा चांसेस बन रहे थे। मतलब क्या कर सकता है कोई, बैलेट पेपर को डलवा सकता है, एक्स्ट्रा फेक बैलेट पेपर डलवा सकता था, जिससे कि ऑनेस्ट वोट पहचानना काफी मुश्किल हो सकता है। साल 1980 में यह सब देखते हुए एमबी हनीफा ने फर्स्ट इंडियन voting मशीन को इन्वेंट किया, जिसका ट्रायल सबसे पहले केरला में किया गया। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे के एमपी राजस्थान दिल्ली के असेंबली इलेक्शन में इसका इस्तेमाल किया गया और भारत में पहली बार 2004 के लोकसभा इलेक्शन ईवीएम मशीन के थ्रू करवाए गए। और ये जो सिस्टम है ना बयालीस साल पुराना हो चुका है, 42 इयर्स, बट अभी भी अभी भी हम voting ईवीएम मशीन के थ्रू ही करते हैं। लेकिन साल 2014 में रूलिंग पार्टी की जीत के बाद ईवीएम हैक की न्यूज सामने आने लगी, जिसको इलेक्शन कमीशन ने पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया। लेकिन यार फिर भी कोई भी जो सिस्टम है वो परफेक्ट नहीं होता। ईवीएम के भी अपने कुछ ड्रॉबैक्स हैं, जैसे कि susceptibility to fraud, accuracy in capturing votes input, physical security of machines, secure storage of cast votes. अब यार सवाल यहां पे ये उठता है, अगर इस voting मशीन में इतनी प्रॉब्लम है तो क्यों इंडिया और बाकी के देश online voting नहीं करने लग रहे हैं। किसी भी voting सिस्टम में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, पहला प्राइवेसी, दूसरा ट्रस्ट। क्योंकि अगर प्राइवेसी नहीं होगी तो किसी सिटीजन ने किस पार्टी को वोट किया है, यानी कि ए पर्सन ने किस पार्टी को वोट किया है, ये पता लग जाएगा। और अगर ट्रस्ट नहीं होगा तो इलेक्टेड गवर्नमेंट पर भरोसा कौन करेगा। साल 2000 में internet voting को लेके यूएसए में डिमांड बढ़ने लगी, क्योंकि प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में रिजल्ट्स डिले हुए और ऐसे में यूएसए की कुछ स्टेट्स internet voting को पायलट बेसिस पर चलाया गया, लेकिन यार इसे भी सिक्योरिटी रीजंस की वजह से बंद कर दिया गया। अब इंटरेस्टिंग फैक्ट यह है, साल 2011 और 2013 में नॉर्वे में internet voting करवाई गई, बट वहां भी हमें बताया गया सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इसे बंद करना पड़ रहा है। उसके बाद 2018 में यूएई में फेडरल नेशनल काउंसिल के लिए internet voting कराई गई। दोस्तों अगर अब यहां पे हम एस्टोनिया कंट्री का एग्जाम्पल देखें तो 2005 में ही वहां पे online voting शुरू हो गई थी। और इनके voting सिस्टम की खास बात क्या है पता है आपको? मतलब वोटर जो है वो voting के दौरान अपना वोट कितनी भी बार चेंज कर सकता है, लेकिन काउंटिंग से पहले वाले दिन उसका जो लास्ट वोट उसने किया था ना वो ही काउंट किया जाएगा, सारे नहीं काउंट होंगे। अब यार ऐसे में ना फिर से वो ट्रस्ट वाला फैक्टर सामने आता है। 2011 में एस्टोनिया के सुप्रीम कोर्ट के सामने voting क्लाइंट हैकिंग से रिलेटेड केस आने के कारण एस्टोनिया ने हर इंडिविजुअल के लिए वोट वेरिफिकेशन का सिस्टम बनाया, जहां पे सिटीजन अपने क्यूआर कोड को स्कैन करके कैंडिडेट को वेरीफाई कर सकता है। internet voting system का ट्रस्ट बनाए रखने के लिए एस्टोनिया ने आई voting का पूरा सिस्टम गिटहब पे अपलोड किया ताकि लोग देख सके कि उनकी कौन सी इंफॉर्मेशन शेयर हो रही है। लेकिन फिर भी 2019 के इलेक्शन में एस्टोनिया में मात्र 43.8% लोगों ने ही वोट किया। अब यार सिंपली इतने कम लोगों का आना वोट देने के लिए साफ दर्शाता है लोगों का ट्रस्ट नहीं है इस सिस्टम पे। अब यार भारत में ना ईवीएम जो मशीन है वो भी कंट्रोवर्सीज में आ जाती है, तो यहां पे online voting system कैसे पॉसिबल है? क्योंकि इस पूरे सिस्टम को समझने के लिए जो सिटीजन है, जो वोटर है, उसको एजुकेटेड होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब यहां पे ना मैं एक डिफरेंस बताता हूं, समझने की कोशिश करना। एस्टोनिया का लिटरेसी रेट 99.89% है, वहीं इंडिया का 74.37% ही है। मतलब आसान भाषा में बोलूं ना तो यार वहां पे ना सारे पढ़े हुए हैं, सब सब पढ़े लिखे हैं, सब एजुकेटेड है, और यहां पे 74% इंडिया में लोग पढ़े लिखे हैं। अब यार ऐसे माहौल में online voting system जो है वो कुछ इस प्रकार का होना चाहिए कि वो सब समझ पाए, हर कोई उससे कनेक्ट कर पाए, उस पर भरोसा कर पाए। और साथ ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उसका डेटा स्टोर कहां पे होगा, क्योंकि अगर आपके लोकेशन लाइक्स के बेसिस पे फेसबुक जैसी कंपनी बिलियंस बना सकती है और ऐसे में किसी सिटीजन का voting डेटा अगर लीक हो जाता है तो आप सोच ही सकते हैं कि उससे अपोजिशन या गवर्नमेंट को कितना ज्यादा फायदा हो सकता है। अब यार इसी बीच में ये प्रॉब्लम्स तो हैं, लेकिन यार इसका सॉल्यूशन क्या है? मतलब क्या आने वाले टाइम में आपको Online Internet voting देखने को मिलेगी? तो यार ऐसे में बहुत सारी कंपनीज हैं वो रिसर्च कर रही हैं कि डेटा को सेंट्रल ना रख के ब्लॉकचेन की हेल्प से डिसेंट्रलाइजेशन करने की, इससे एक सिक्योर voting system मिले। और यार इसका फायदा क्या है पता है आपको? ऐसे में वो लोग भी वोट कर पाएंगे जो उस लोकेशन पे ना हो, मतलब देश से बाहर हो, अपने होम टाउन में नहीं हो। आने वाले टाइम में हमें शायद online voting system देखने को मिल भी सकता है। बस जरूरी है कुछ पॉइंट्स को कंसिडर करना जो मैंने इस वीडियो के अंदर बताए। लेकिन यहां पे सबसे ज्यादा जरूरी है आप लोगों की राय। आपको क्या लगता है, क्या ऐसा सिस्टम एग्जिस्ट करेगा? क्या आप लोग उस पर ट्रस्ट कर पाएंगे? कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं। मुलाकात करेंगे और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Stay tuned, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.